हेलो, आज हमारी कंट्री Coronavirus के चैलेंज को फेस कर रही है। इससे बचने और लड़ने के लिए लॉकडाउन तो हुआ ही है, एक और तरीका है जिससे इससे बचा भी जा सकता है। और अगर किसी को कोरोना पॉजिटिव कोई हो गया है तो वो उससे बहुत जल्दी रिकवर कर सकता है। एक meditation का तरीका है, एक ध्यान की विधि है जिससे बॉडी की इम्यूनिटी कई गुना बढ़ जाती है। मैं ये अभी क्लेम नहीं कर रहा हूँ कि Coronavirus patient भी क्योर हो जाते हैं, क्योंकि अभी तक किसी Coronavirus patients ने ये meditation किया नहीं है। मगर मैं ये क्लेम कर रहा हूँ कि ये मंत्र meditation से इम्यूनिटी बॉडी की कई गुना बढ़ जाती है। तो अगर इस meditation को आप करते रहते हैं तो हो सकता है कि आपको कोई इन्फेक्शन हो ही ना, और अगर किसी को इन्फेक्शन है किसी भी तरह का तो वो बहुत जल्दी रिकवर कर जाता है उस इन्फेक्शन से, और जल्दी रिकवरी के कारण डेथ रेट जो है वो कम हो जाती है बहुत। हिंदुस्तान के एक वाइस प्रेसिडेंट हुए हैं स्वर्गीय श्री भैरव सिंह जी शेखावत। भैरव सिंह जी राजस्थान से 3 बार मुख्यमंत्री भी रहे हैं। वो इस meditation की ताकत को जानते थे, उन्होंने खुद ने भी इस meditation को किया था, और जो लोग नॉन प्रॉफिट वे में इस meditation को करवा रहे हैं उन लोगों के एफर्ट्स को भी उन्होंने रिकग्नाइज़ किया था। उसके लिए उन्होंने एक लेटर लिखा था, सिद्ध योग द्वारा aids जैसे भयंकर रोग को समूल नष्ट करने के लिए तथा अन्य सभी प्रकार के रोगों की समाप्ति हेतु सराहनीय प्रयास है। देखिए, किसी भी पब्लिक फिगर के लिए ये एक्सेप्ट करना, स्पेशली जब वो पावर में हो, कि एक मंत्र meditation से रोग ठीक हो सकते हैं या aids HIV में फ़र्क पड़ सकता है, ये बहुत बड़ी बात है। मेरे एक्सपीरियंस में मैंने जितने पेशेंट से मैं मिला हूँ, चाहे वो aids HIV के हों, cancer, throat cancer, lung cancer, blood cancer और arthritis, rheumatoid arthritis, seasonal allergies और तमाम तरह के मैं पेशेंट से मिला हूँ मेडिकल रिपोर्ट्स के साथ। अच्छा, तो बॉडी के अंदर की हीलिंग तो एक चीज़ है, बॉडी के बाहर की चीज़ें भी, जैसे कि लोगों के करियर, बिजनेस और पर्सनल लाइफ, लव रिलेशनशिप तक में पॉजिटिव इफेक्ट्स आते हैं, और उसका भी अच्छा खासा एक्सप्लेनेशन है। kundalini एक्टिवेशन से जब एनर्जी हीलिंग होती है तो बॉडी का ऑरा हेल्दी होने लगता है। जिस तरह का ऑरा हम एमिट करते हैं उसी तरह के लोगों से संपर्क में आते हैं, उसी तरह के लोगों को हम अट्रैक्ट करते हैं और अट्रैक्ट होते भी हैं। और ये जो फिल्म है ये जर्नी भी है 4 स्पिरिचुअल गुरुज की, जिनका जीवन कहीं ना कहीं आपस में जुड़ा हुआ था, और उसका एक उद्देश्य था कि ये मंत्र meditation टेक्निक दुनिया के सामने आ पाए। इंडिया के सबसे दो बड़े स्पिरिचुअलिस्ट स्वामी विवेकानंद और श्री अरबिंदो घोष भी इस मंत्र meditation की जर्नी से जुड़े हुए हैं। फिल्म के इस हिस्से में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल है। लगता है कि ये तो किस्से कहानियों में होता है, लेकिन जो गुरुज हैं इनकी बायोग्राफीज़ में जो जीवनी होती है उसमें ये सब लिखा हुआ है और सारी चीज़ें जैसी हुई हैं वैसी ही दिखाई हैं। तो मैं आपके साथ कुछ इंटरव्यू शेयर करूंगा। एक aids HIV के पेशेंट का है। देखिए, HIV patients में या ह्यूमन इम्यूनो वायरस जब लग जाता है बॉडी को तो क्या होता है कि ये इम्यूनिटी को कम करना शुरू कर देता है, और इम्यूनिटी को गिराते गिराते ये एक ऐसे लेवल पे ले आता है जो ब्लड रिपोर्ट में एक CD4 count होता है उससे मेजर होता है इम्यूनिटी। तो जब CD4 count 200 से भी नीचे गिर जाता है तब इंसान की इम्यूनिटी इतनी कम हो जाती है कि उसको aids कहा गया है, या अक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, कि अब आपकी इम्यूनिटी इतनी कम है कि किसी भी रोग लगने से आपकी डेथ हो सकती है। तो ऐसे पेशेंट्स जिनको HIV भी था और aids हो गया था, उन लोगों ने इस meditation को किया तो धीरे धीरे उनका CD4 count बढ़ने लगा, 200 से पार चला गया, यानी aids के पेशेंट वो नहीं रहे और उन्होंने HIV जो काउंट होता है बॉडी में एकदम नेग्लिजिबल डिग्री पे लिया है, जिससे कि आदमी एकदम आम जन की तरह रह सकता है। तो अब ये हीलिंग्स होती कैसे हैं, बॉडी पे इस meditation का वर्क करने का मैकेनिज्म क्या है? देखिए, kundalini नाम हम सब ने कभी ना कभी सुना ही होता है। kundalini एक वो फोर्स है या एक एनर्जी है जो कि हमारी जो रीढ़ की हड्डी होती है, जो स्पाइन होती है, एकदम उसके जहाँ वो ख़त्म होती है उसके निचले भाग में kundalini होती है। इस मंत्र meditation से वो kundalini एनर्जी एक्टिवेट होती है और धीरे धीरे वो ऊपर बढ़ना चालू करती है, जो बॉडी के मैग्नेटिक सेंटर्स या जो मैग्नेटिक चक्रास होते हैं वहाँ जाती है। और अगर वो मैग्नेटिक सेंटर में कोई इम्बैलेंस है या ऑब्स्ट्रक्शन है तो वो उसे क्लियर करती है। और जैसे वो ऑब्स्ट्रक्शन क्लियर होता है, जो उससे कनेक्टेड ऑर्गन है बॉडी का, वो भी हील हो जाता है। और इसी तरह से जैसे जैसे बढ़ना शुरू करती है तभी से बॉडी की इम्यूनिटी भी बढ़ने लगती है। मॉडर्न मेडिकल साइंस का जो एम्बलम होता है, एक सांप है जो रॉड के ऊपर चढ़ रहा है। ये सांप और कुछ नहीं, kundalini ही है, और जो रॉड है वो हमारी स्पाइन या रीढ़ की हड्डी है। जिन लोगों ने मॉडर्न मेडिकल साइंस की आधारशिला रखी होगी वो लोग इस बात को जानते थे कि kundalini की हीलिंग पावर्स क्या हैं। और हमारे वैदिक लिटरेचर में वो kundalini है जिसको बोला गया है कि देवी शक्ति या ईश्वरी स्वरूप जो हमारे अंदर होता है। खैर, हम बात कर रहे थे हीलिंग की, तो उसी पे आते हैं। Coronavirus के पेशेंट्स के ट्रीटमेंट में मलेरिया की दवाई क्लोरोक्विन, aids की ART therapy और tuberculosis की वैक्सीन भी ट्राई की जा रही है। तो जब इतनी सारी दवाइयाँ उन पर ट्राई कर सकते हैं तो हम एक meditation की टेक्निक उन्हें क्यों नहीं दे सकते? हिंदुस्तान की धरोहर रहे हैं योग और अध्यात्म, तो हमें झिझक क्यों होती है इस बात की पॉसिबिलिटी को एक्सप्लोर करने में कि शायद ध्यान की इस विधि से Coronavirus ठीक हो सकता है? कम से कम प्रयास तो हमें करने चाहिए, और अगर वो प्रयास कारगर होते हैं तो हमें गर्व से पूरी दुनिया को ही बताना चाहिए कि हम Coronavirus का इलाज कर सकते हैं। मैं इसी से एक और बात बताता हूँ। देखिए, इंडिया के दो सबसे बड़े स्पिरिचुअलिस्ट स्वामी विवेकानंद और श्री अरबिंदो घोष, दोनों ने अपनी राइटिंग्स में ये कहा है कि in the 21st century India shall show the path to spirituality to the entire world. Hindustan 21वीं सदी में अध्यात्म की राह पूरी दुनिया को दिखाएगा। हो सकता है ये वही मौका हो। मैं अब आगे बढ़ूंगा उस शख्सियत पे, उस महान guru पे जिन्होंने ये मंत्र meditation टेक्निक दुनिया को दी।
उनका नाम है समर्थ सदगुरु गुरु रामलाल जी सियाग। गुरु रामलाल जी सियाग राजस्थान से उन्होंने अपना काम शुरू किया और पूरी दुनिया में इस मंत्र meditation को फैलाया। 30 साल तक वो इस मंत्र meditation से लोगों का उपचार कर रहे थे फ्री ऑफ कॉस्ट, किसी से कोई पैसा नहीं लेते थे वो। 2017 में उन्होंने अपना मानव शरीर छोड़ दिया और उसके बाद भी उनका काम आज भी निरंतर जारी है। एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हॉस्पिटल्स में जाके, जेल्स में जाके, स्कूल्स में जाकर के, आर्मी कैंप्स में जाकर के उनका meditation कराती है और कोई कमर्शियल एक्टिविटी उसमें नहीं होती है। वो जो meditation है वो यूट्यूब पे फ्री में अवेलेबल है। दो अहम रीज़न हैं जिसकी वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। पहला रीज़न तो यह है, देखिए कि गुरु रामलाल जी सियाग का जो meditation हॉल है, वहाँ पे पूरे meditation हॉल में चारों तरफ इस meditation के बारे में, इस सिद्ध योग के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। एक जगह ये भी लिखा हुआ है कि 24 नवंबर 2019 को युग परिवर्तन होगा, डेट लिखी हुई है बाकायदा, और युग कलयुग से हम सतयुग में प्रवेश कर जाएंगे। और उनके साथ जो बहुत समय से जो शिष्य थे उन लोगों को वो ये भी बताते थे कि जब युग परिवर्तन का काल आता है तो एक बड़े स्केल पे दुनिया में त्रासदी आती है, लोग मारे जाते हैं, लोगों की मृत्यु होती है। और अभी देखिए, इत्तेफाक कहिए या उनकी भविष्यवाणी कहिए, आखिरी जो हफ्ता था नवंबर का, उसी में वुहान में वो वायरस पनपा और दिसंबर में वो फैला और जनवरी में 2020 में दुनिया ने उस वायरस को देखा। तो ये तो पहला रीज़न है जिसकी वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। दूसरा रीज़न ये है कि वो ये भी कहते थे कि 2020 से ही फिर लोग फिर से एक बार अध्यात्म की तरफ बढ़ेंगे, इस meditation को ट्राई करेंगे, एक बहुत बड़े स्केल पे ट्राई करेंगे। तो देखिए, ये पूरी दुनिया इस समय लॉकडाउन में है। meditation की पहली शर्त होती है कि आप एकांत में जाएं, अपने साथ समय गुजारें और फिर meditation शुरू होता है। तो शायद वो समय भी अभी है।
भारतीय योग जो है साधक के त्रिविधि ताप शांत करता है, आदि दैहिक, आदि भौतिक, आदि दैविक। आपकी अंग्रेजी भाषा में फिजिकल डिजीज, मेंटल डिजीज और स्पिरिचुअल डिजीज, इससे बाहर कोई रोग ही नहीं है, इसलिए ठीक कर रहा है। ये कोई मिराकल नहीं हो रहा है।
कोई गुरु अगर दीक्षा देता है मंत्र, वेदों के मंत्र के, उपदेशों के, ईश्वर के नाम के, तो उसकी आवाज में एक फोर्स होती है।
तो उसकी शक्ति उस व्यक्ति की आवाज में है।
मेरे में जो enlightenment हो गया, वो जो मैं बोल रहा हूं ना, उसमें एक फोर्स है जो आप।
अब मंत्र बता दूं, उसको जपना है क्लिंग कृष्ण क्लिंग क्लिंग, गै की ध्वनि निकलेगी पीछे, क्लिंग कृष्ण क्लिंग क्लिंग कृष्ण क्लिंग क्लिंग कृष्ण क्लिंग क्लिंग कृष्ण क्लिंग। अच्छा, अब ध्यान करो भाई 15 मिनट यहाँ मुझे देखो और नाम जप चालू रखो। कोई प्रकार की योगिक क्रिया हो तो घबराएगा नहीं, 15 मिनट ध्यान करो, 15 मिनट में अपना बंद हो जाएगी।
देखिए, एक बात है कि ये जो meditation है ये किसी भी धर्म विशेष का इसमें कोई रोल नहीं है। जो गुरु होता है, गुरु का कोई धर्म नहीं होता। गुरु एक लिंक का काम करता है और आप जिस भी हायर पावर को मानते हैं, आप उस हायर पावर तक पहुंच सकते हैं गुरु के माध्यम से। और जो meditation होता है वो ह्यूमन बॉडी पे होता है, शरीर पे होता है, और शरीर सभी मानवों का सेम होता है, इसलिए कोई किसी भी धर्म का हो इस meditation को कर सकता है। अच्छा, एक ध्यान रखने वाली बात इस meditation में ये है कि जब लोग इस meditation को करते हैं तो कुछ 10 से 20% लोग ऐसे होते हैं जिनको बॉडी में कुछ योगिक क्रियाएं होती हैं या yoga के आसन लगते हैं, और वो स्वतः ही अपने आप होता है, ध्यान की मुद्रा में होता है और 15 मिनट में वो चीज़ अपने आप आदमी नॉर्मल हो जाता है। तो उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। ये ना समझिए कि भाई कोई भूत वगैरह या इस तरह का कोई वो है, ऐसा कुछ नहीं है। जो kundalini शक्ति है वो अपने आप ही बॉडी में कुछ लोगों को yoga कराती है और इसीलिए वो योगिक पोस्चर चेंज होते हैं बॉडी के। अब जैसे आप समझ लीजिए कि जब हम सोते हैं तो जो बॉडी है वो सोते समय करवट बदलती है या तकिया हम दबाते हैं तो बॉडी अपने आप इस तरह के कुछ पोस्चर्स बनाती है। तो एक और इसमें एग्जांपल है, जैसे मान लीजिए जब आप कोई अच्छा म्यूज़िक सुनते हैं तो म्यूज़िक सुनते समय भी आप जो है आपकी बॉडी थोड़ा सा डांस की मुद्रा में या थोड़ा आप उसमें आ जाते हैं, तो वो अपने आप होता है। उसी तरह meditation की प्रक्रिया में भी, इस meditation में खासकर कुछ लोगों को योगिक क्रियाएं होती हैं तो उनसे घबराएं नहीं। किसी भी चीज़ पर विश्वास करने के लिए उस चीज़ को ट्राई करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप इस meditation को करना चाहते हैं तो जैसा बताया गया है, दिन में 2 बार 15-15 मिनट के लिए meditation ज़रूर करें और कुछ दिनों तक करें, तब आपको इस meditation के एक्चुअल बेनिफिट्स या इसके क्या रिजल्ट्स हैं वो अच्छे से समझ में आ पाएंगे। और अगर आपको इससे फ़ायदा होता है तो आप दूसरों तक भी इस meditation को ज़रूर पहुंचाएं। मैं बस यही होप करता हूं कि कुछ Coronavirus patients भी इस meditation को एक बार ट्राई करेंगे। जय हिंद।
Kling Krishna Kling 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 Kling Krishna Kling.